नाम Saksham Dobriyal Nrx knowledge channel, जहाँ पर हमेशा की तरह बात करता हूँ ड्रग्स के बारे में। तो आज जो मैं आपको कुछ एक ड्रग या फिर मैं कह सकता हूँ एक बहुत ही अलग ही चीज़ बताने वाला हूँ। शायद आपने इस चीज़ के बारे में सुना भी नहीं होगा, ठीक है, बहुत कम लोगों को पता है और मैं अभी काफ़ी रिसर्च कर रहा हूँ। अभी मुझे काफ़ी लोग कह रहे हैं कि बहुत सारे आप हेल्यूसिनोजेनिक ड्रग के ऊपर वीडियो बनाए, तो मैं एक एक करके बताऊँगा। मैं काफ़ी रिसर्च भी कर रहा हूँ आजकल, दो तीन दिन से काफ़ी रात को बैठ बैठ के पढ़ रहा हूँ। तो आज जो मैं आपको चीज़ बताने जा रहा हूँ जिस चीज़ के बारे में, वो मैं एक आपको hallucigenic fish के बारे में बताना जा रहा हूँ। hallucigenic fish के बारे में मतलब ये है, मैं आपको एक ऐसी मछली के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि जिसको अगर खा के जिसको अगर खा के अगर आपने गलती से खा लिया तो आपको बहुत ही तगड़ा नशा या फिर आपको बहुत ही ज़्यादा भ्रम और बहुत ही जानलेवा दिक्कतें हो सकती हैं। जी हाँ, मैं एक hallucigenic fish के बारे में अब आपको बताना चाह रहा हूँ जिसका नाम भी बड़ा मस्सा है, बड़ा अलग, बड़ा अलग सा है, जिसका नाम है sarpa salpa. Sarpa salpa के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। Sarpa salpa hallucinogenic fish है, ये होती क्या है, ये कहाँ पाई जाती है, इसकी क्या हिस्टोरिकल पूरी इसकी अकाउंट रहा है, हिस्टोरिकल अकाउंट रहा है, इससे बॉडी में इंजेस्ट करके यानी खा के क्या होता है, इसके क्या साइड इफेक्ट रहते हैं और इसके बारे में क्या क्या चीज़ें रहती है। ये वीडियो मैंने एक तरह से इस चीज़ के बारे में मैं नॉलेज ले रहा था, इस चीज़ के ऊपर बनाई है, क्या चीज़ें रहेगी। एक बोनस वीडियो आप समझ लीजिए नारकोटिक ड्रग के ऊपर, तो ये चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं आ, क्या बोलते हैं sarpa salpa के बारे में। दोस्तों sarpa salpa एक प्रकार की एक मछली है, एक hallucigenic fish है। hallucigenic fish का मतलब यह है कि अगर बाई चांस आपने इसको खा लिया तो आपको बहुत ही ज़्यादा भ्रम और बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें आने की चीज़ें रहे, दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। sarpa salpa इसको वैसे दूसरे नाम से salma porgey के नाम से जाना जाता है। और ये जो सल्पा sarpa salpa रहता है ये काउ ब्रीम की एक स्पीशीज है, काउ ब्रीम की एक स्पीशीज है। इसको अगर पहचानने को मैं बोलूँ तो ये मछली की सबसे खास बात ये होती है कि ये मछली के ऊपर गोल्डन स्ट्रिप्स रहती हैं, छोटे छोटे ऐसे गोल्डन स्ट्रिप रहते हैं जो उसके ऊपर के शरीर से नीचे की तरफ होते हुए जाते हैं। sarpa salpa नाम की जो मछली है, ये मछली अगर मैं बोलूँ कि कहाँ पाई जाती है, क्या ये रहती है, तो ये मछली आपके अटलांटिक महासागर यानी अटलांटिक बे में पाई जाती है। और भी जगह इसका सबसे ज़्यादा अगर मैं बोलूँ कि ज़्यादा ये कहाँ पर तादाद में पाई जाती है तो ये मेडिटेरियन सी में पाई जाती है। मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर जो कि स्पेन की तरफ है, और ये कुछ पार्ट्स में पाई जाती है आपकी ग्रेट ब्रिटेन की तरफ और आपकी आ, क्या बोलते हैं बे ऑफ बिस्के ऑफ क्या बोलते हैं साउथ अफ्रीका की तरफ, दक्षिणी और उत्तरी तट के समुद्र के पानी में। अब ये जो मछली है sarpa salpa, ये मछली 203 फीट गहराई में समुंदर के अंदर नीचे रहती है, जिसमें से जो इसमें मेल्स और फीमेल्स होते हैं वो मोस्टली दोनों ही हेल्यूसिजेनिक प्रॉपर्टीज रखते हैं। मतलब अगर कोई इस मछली को खा लेगा जो कि मेल हो या फीमेल हो मछली, ठीक है, जो भी रहेगा, तो उससे क्या होगा कि अगर किसी ने इसको खा लिया तो इससे बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। जो मेल होते हैं वो जनरली छोटे होते हैं साइज में, मतलब मैं बात करूँ तो वो आपके 21 से 30 सेंटीमीटर के आसपास होंगे, और जो फीमेल्स होती है वो 31 से 45 सेंटीमीटर के आसपास होती हैं। और ये थोड़ी जो मछलियां रहती हैं इसमें जो फीमेल्स होती हैं वो थोड़ी बड़ी होती हैं साइज के अंदर, ठीक है। हम आगे इसके बारे में बात करेंगे कि ये मछली इतना भ्रम या फिर इसमें ऐसा क्या केमिकल है जो कि ऐसा भ्रम कर रही है या फिर इंसानों में बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रही है या फिर इससे पॉइजनिंग या फिर ऐसी दिक्कतें हो रही है, हम उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन हम सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं इस hallucinogenic fish के बारे में कि इसकी हिस्टोरिकल चीज़ें क्या रही। Sarpa salpa जैसा कि नाम है इसका इसका Sarpa salpa का दूसरा नाम अगर मैं बोलूँ, जैसे मैं बताया आपको salma porgey कहते हैं और इसको द ड्रीम फ़िश भी कहते हैं। जो ड्रीम फ़िश मतलब कि ऐसी मछली जिसको खाकर आपको बहुत ज़्यादा सपने आ सकते हैं। ये एक अरबी शब्द से लिया गया है जो Sarpa salpa है, जिसका मतलब होता है ड्रीम, मतलब कि ऐसे स्वप्न चीज़ों को देखना। अगर मैं इसके बारे में बात करूं, मतलब इसके ऐतिहासिक चीज़ों के बारे में बात करूं या फिर हिस्टोरिकल अकाउंटेंट के बारे में बात करूं, जो मैंने अभी तक इसके बारे में पढ़ा है, जो अलग अलग जगहों से मेरे को पढ़ा है, विकीपीडिया बहुत सारी अलग अलग जगह से, ड्रग लैब से अलग अलग जगह से पढ़ा, तो मेरे को ये पता चला है कि पुराने समय के वक्त जो रोमन एम्पायर्स होते थे, मतलब जो रोमन साम्राज्य के लोग होते थे, वो इस मछली का इस्तेमाल करा करते थे नशे के तौर पे। और पॉलिनेशियन जो लोग होते हैं, मतलब कि अगर मैं बात करूँ जो ऑस्ट्रेलिया की तरफ, ओशिनिया की तरफ है, जहाँ पर छोटे छोटे देश आ जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे टुएब्लू, सोलमन आइलैंड, पीछ पीछे की तरफ थोड़ा हवाई, इस जगह के क्षेत्रों में ये वाली मछली का इस्तेमाल करा जाता था नशे के तौर पर, और ये काफ़ी बहुत ही हज़ारों और दो हज़ार साल से पहले से चलता आ रहा है, ठीक है। इस मछली की सबसे खास बात यह है, मतलब अगर मैं बात बोलूँ कि ये जो मछली है कि ये मछली हेल्यूसिनेशन करा रही है, भ्रम बहुत ज़्यादा करा रही है, और इस मछली को खा के लोगों को बहुत ज़्यादा नशा हो रहा है। और नशा का अगर कंपेरिजन देखा जाए तो वो एल एस डी और डी एम टी की ट्रिप की बराबर हो रहा है। एल एस डी और डी एम टी की ट्रिप के, यानी कि लाइसर्जिक एसिड डाइथालामाइड और डाईमिथाइल ट्रिप्टामिन, एन एन डाईमिथाइल ट्रिप्टामिन, जो कि दोनों ही hallucigenic psychedelic ड्रग है। psychedelic ड्रग मतलब आपकी बॉडी में जब भी कोई ऐसे ड्रग को इंजेस्ट करा जाएगा तो आपका मेंटल परसेप्शन मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, अवेयरनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन आपको साथ में ऐसे भ्रम भी होंगे जो आपको बहुत ही ज़्यादा डरा सकते हैं। जैसे कि इसको मछली को खाने से ऑडिटोरी और विजुअल हेलुसिनेशन होती है, मतलब ऐसी ऑडिटोरी का मतलब ऐसी ध्वनि या फिर ऐसी चीज़ें सुनाई देना जो कि असलियत में बिल्कुल भी अस्तित्व जिनका बिल्कुल भी नहीं है, और ऐसी विजुअलाइजेशन मतलब कि ऐसी चीज़ें देखना जो कि बिल्कुल भी एग्जिस्ट या फिर अस्तित्व जिनका बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी तौर पे, ठीक है। ऐसी ऐसी चीज़ें रहेंगी। लेकिन मैं इस चीज़ में ये बताना चाहूँगा कि ये जो जैसे जैसे मैंने आपको बात बताई कि ये क्या थी, मैं आपको इसके कुछ इंसिडेंट बताऊँगा क्योंकि इसके बारे में बहुत कम इन्फॉर्मेशन है, तो मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या चीज़ है इसके पूरे पूरे बारे में। मैं ये बताना चाहूँगा ये जो मछली है, ये मछली के बारे में जब उसमें बहुत सारे लोगों ने साइंटिस्ट ने स्टडी किया कि ऐसा क्या है इसके अंदर, ऐसा क्या केमिकल्स है जो इसके अंदर एग्जिस्ट करते हैं जो कि भ्रम करा रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहे हैं या फिर कुछ कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, वो इसमें क्या है, तो साइंटिस्टों के अलग अलग दावे हैं। ऐसा बोला जाता है कि ये मछली, ये जो मछली है, ये मछली पानी के अंदर जो रहती है ये कुछ ऐसी प्रकार की घास खाती है, क्योंकि जो पानी के अंदर रहते हैं वो बहुत ही डीप ओशन में या फिर डीप जो समुद्र पूरा रहता है उसके अंदर ऐसी कुछ घास रहती है जो कि मछलियाँ खाना खाती है। अब साइंटिस्टों का ये दावा है कि भूमध्य सागर पे दो टाइप की क्या बोलते हैं एक स्पीशीज पाई जाती है, मतलब कि एक टाइप का आप एल्गे समझ लीजिए, जो एल्गे पानी के अंदर रहते हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं, आप समझ लीजिए कुछ ऐसी घासें जो मछली खा लेती है, बिल्कुल जो समंदर के अंदर है, उनमें से दो स्पीशीज़ पाई जाती है, ठीक है। उसमें से एक है कोलोरिया प्रोरीफेरिया जो कि एक एल्गे है जो बिल्कुल पाई जाती है, और ये मछली उस जो मछली रहती है ये इसको खा लेती है। और इससे साइंटिस्टों का अभी बिल्कुल ये पता नहीं चल पा रहा है कि या तो ये मछली इन आ, जो स्पीशीज़ है एल्गे की इसको खा के इसकी बॉडी में ऐसा हो रहा है कि ये भ्रम पैदा करती है जब कोई इंसान खा रहा है, या इस बॉडी में नेचुरली ऐसे टॉक्सिन्स निकलते हैं जो कि अगर कोई इंसान खा लेता है तो उसे भ्रम होना शुरू होता है। दूसरी अगर देखें तो भूमध्य सागर मेडिटेरियन सी है जो कि स्पेन की तरफ है, तो वहाँ पर भी एक और स्पीशीज़ पाई जाती है, मतलब ऐसे एल्गे प्ला, प्लांट की, जो कि बिल्कुल ही बिल्कुल अंदर की जो समुद्र के अंदर जो रेत होती है उसमें पाई जाती है बिल्कुल ही, वो है आपकी पोसिडोनिया ओशेनिया। और पोसिडोनिया ओशेनिया के बारे में ये बात बोली, मतलब ऐसा बोला जाता है कि ये इसको भी खाती हैं, और जब ये मछली आ, इनको खा लेती है और कोई इंसान इस मछली को उसके बाद इसको खाता है, ठीक है, जैसे इसने जैसे ये जो घास है इसको खा लिया या फिर एल्गे को खा लिया और किसी ने ये अच्छे से कुक नहीं है और किसी ने इसको खा लिया तो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, शायद ये केमिकल ऐसे उसमें काम कर रहा है। लेकिन अभी भी साइंटिस्टों को ये नहीं पता चल रहा है कि ये जो मछली है इसके अंदर ऐसा क्या केमिकल है जो कि हेल्यूसिनेशन, भ्रम, नशा क्या और क्या बोलते हैं ऐसी स्टेट में इंसान को छोड़ दिया जिसमें इंसान को बहुत ज़्यादा ऐसी दिक्कतें हो रही हैं। 2006 के एक दावे के अनुसार ये देखा गया था कि दो लोगों ने मेडिटेरियन रेस्टोरेंट में इस मछली को खाया था और इस मछली को दो घंटे बाद खाने के बाद उनको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होना शुरू हुई, उन्हें हेल्यूसिनेशन, भ्रम बहुत ज़्यादा हुआ, उन्हें कुछ कुछ अपने आसपास कुछ भी अजीब सा दिख रहा है, कुछ कुछ सुनाई दे रहा है, उन्हें बहुत ही गंदे सपने आने शुरू हो रहे थे, उनका एक तरह से कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा हो रही थी, ठीक है, उनको मतलब उल्टियाँ आना शुरू हो गई थी, बहुत ज़्यादा बार बार आ रही थी, उनको क्या बोलते हैं जीआईटी डिस्टर्बेंस रह रहा था, पेट खराब रह रहा था, ऐसे ऐसे चला था और ये कम से कम छत्तीस घंटे तक उन लोगों के साथ चला था, ठीक है। और डॉक्टर्स का क्या है कि जब तक वो उनको पता ही नहीं है, क्योंकि साइंटिस्टों को पता ही नहीं है कि क्या केमिकल इस आ, इस चीज़ में क्या बोलते हैं जो रोल प्ले कर रहा है कि ये मछली इतनी हेल्यूसिजेनिक है। साइंटिस्टों के कुछ अलग अलग दावे भी हैं। साइंटिस्टों के अलग अलग दावे ये है कि जो मछली है, जैसे मैंने बताया कि ये मछली शायद बॉडी में जाके जो ये खा, ग्रास खा रही है, या तो ये बॉडी में जाके जो भी ये चीज़ खा रही है इससे या तो ये डीएमटी बना रही है, ठीक है, खुद भी, जिसको डाईमिथाइल ट्रिप्टामीन कहते हैं और इसे स्पिरिट मॉलिक्यूल कहते हैं। ये जो रहता है बहुत ही खतरनाक psychedelic ड्रग है। खतरनाक मतलब ये आपको ऐसी स्टेट में पहुंचा देगा जहां पर आपको नियर डेथ एक्सपीरियंस हो सकता है और आपको एक तरह से आप मौत को देख के आ सकते हैं, ठीक है, और ऐसा भी हो सकता है। लेकिन साइंटिस्टों का ये दावा है कि ये psychedelic नहीं, ये deliriants हैं। अब ये deliriants क्या होते हैं, देखिए hallucinogenic जो भ्रम करने वाले ड्रग्स होते हैं उनके अलग अलग टाइप्स होते हैं। कोई deliriants होता है, डिसोसिएटिव्स होता है, ठीक है, और साइकेडेलिक्स होता है। deliriants वो टाइप के ड्रग होते हैं जो आपकी बॉडी में मेंटल कंफ्यूजन करते हैं कुछ वक्त के लिए। जैसे कुछ ड्रग के एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, दतूरा, बेनेड्रिल, ये सब अगर आप ज़्यादा ज़्यादा डोज में ले लेते हैं तो आपको पहले मेंटल कंफ्यूजन होना शुरू हो जाएगी और आपको अजीब अजीब भ्रम होने की स्टेट हो जाएगी और और आप कुछ चीज़ सोच भी नहीं पाएंगे। तो साइंटिस्टों का वैसे अभी तक ऐसा कोई पता नहीं चल पा रहा है कि इसके अंदर ऐसी क्या चीज़ है जो कि ऐसे भ्रम करने की कोशिश कर रही है, पर मैं ये कह सकता हूँ कि शायद इसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स हैं, ये मछली कुछ ऐसे केमिकल्स को खा रही है जिस कारण जब अगर ये ढंग से कुक नहीं हो रखी हो, कोई इंसान इसे खा लेगा तो उसे दिक्कत होना शुरू हो जाएगी। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि कोई इंसान बहुत ज़्यादा चुकंदर खा लेता है तो उसकी जो यूरिन होती है वो पिंक कलर की होती है, क्योंकि हम जो खाते हैं वो हमारी बॉडी पे दिखता है। तो शायद ये मछली कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ खा रही है जिस कारण शायद इसकी बॉडी उस चीज़ को अगर कोई इसे खा रहा है तो फिर वो आ, उसको दिक्कत होना शुरू हो जा रही है। जिसमें दो स्पीशीज़ का मैंने अभी नाम बताया कि कोलेरिया प्रोलिफेरिया और पोजिडीनिया ओशिनिया, ये दो स्पीशीज़ पे ज़्यादा साइंटिस्टों का दावा है। और साइंटिस्ट कह रहे हैं या तो ये डीएमटी सिक्रीट आउट कर रही है अपनी बॉडी से खुद ही, या फिर इसमें ऐसी ऐसी अलग अलग ड्रग का कुछ है। पर साइंटिस्ट कह रहे हैं कि deliriant है, ये deliriant psychedelic नहीं है, deliriant है, मतलब कंफ्यूजन ज़्यादा कॉज कर रही है और आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, ऐसे ऐसे सिम्टम्स कर रही है, जैसे कि पेट में बहुत ज़्यादा गैस बढ़ जाना, वॉमिटिंग होना बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा आपको हेल्यूसिनेशन और बहुत ही गलत गलत आपको क्या बोलते हैं सपने आना, जिसमें बहुत डरावने सपने और ऐसी ऐसी चीज़ें रहती है। वैसे इस मछली को ज़्यादा खाने से ऐसा तो नहीं है कि किसी की बहुत ज़्यादा मौत हो चुकी है, लेकिन इंसान के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि इंसान की पर्सनैलिटी फ्लिप हो सकती है। पर्सनैलिटी फ्लिप होने के कारण इंसान पूरी तरीके से बदल भी सकता है और उसका दिमाग पूरी तरीके से दिक्कत आ सकती है, उसको सीएनएस दिक्कत आ सकती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में उसको सोचने समझने की दिक्कत आ सकती है हमेशा हमेशा के लिए। ये सब चीज़ें देखी गई हैं, ऐसा ऐसा इसका रहता है। और अभी बहुत सारे एंथ्रोपोलॉजिस्ट का ये सब पूरा पूरा दावा है कि जो एक जो उस पर रिसर्च कर रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि इस पर क्रिश्चियन रैंड्स का नाम आया था विकीपीडिया पे, तो मैंने उसके बारे में पढ़ा था कि ये जो भी चल रहा है, जो भी चीज़ें हो रही हैं कि ये भी है, इसके अंदर जो भी इस मछली के अंदर केमिकल है वो डीएमटी ही है। बट मेरा ऐसा मानना है कि डीएमटी जैसे ऐसे मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा वो है। ऐसी बहुत सारी अलग अलग मछलियाँ हैं जो भी ऐसे ही, सिर्फ यही नहीं है कि सिर्फ यही मछली है जो हेल्यूसिनेशन कर रही है, इसकी बहुत सारी अलग अलग स्पीशीज़ या फिर इससे मिलती जुलती प्रजाति या फिर इससे अलग अलग चीज़ भी है जो कि ऐसी चीज़ कर रही हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि एक म्यूलो म्यूलोडैचिस सुमेनेरी नाम की एक मछली रहती है जो हवाई में पाई जाती है, उसे द गोस्ट ऑफ हवाई भी कहा जाता है, ठीक है। और ये मछली भी बहुत ही खतरनाक मछली है। इस मछली के कारण भी क्या हो रहा है, मैं आपको अगर मैं बताऊं तो वो लोग भी अगर इसको खा लेते हैं या फिर गलती से कोई इसे खा लेता है तो फिर उसे भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना, उसे बहुत ज़्यादा नशा हो सकता है, उसे बहुत ज़्यादा क्या हो सके भ्रम हो सकता है, और ऐसा भ्रम हो सकता है जो कि उसकी पर्सनैलिटी को पूरी तरीके से फ्लिप कर सकता है। ये मछली बैन नहीं है, लेकिन अगर आपने इसको गलत तरीके से खा लिया है, कुछ होता है, अगर ये कुक ढंग से नहीं होती है और आपने इसको खा लिया तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। वैसे तो कोशिश करो कि ऐसी मछलियों से दूर ही रहो, ऐसे खा लिया तो, क्योंकि हम नहीं जानते किस इंसान को क्या कुछ हो जाए, हम इस चीज़ की वो चीज़ की गारंटी नहीं ले सकते। तो मैंने आपको एक आज एक मछली के बारे में बताया था, एक hallucigenic fish के बारे में बताया है जो कि कितनी खतरनाक हो सकती है और वो क्या-क्या करवा सकती है। अब ये जो भी जो मछलियाँ रहती है, मैं आपको एक पॉइंट में आपको बताना चाहता हूँ, ऐसी मछलियाँ जो भी जिनके टॉक्सिन्स के बारे में हमें नहीं पता, मतलब जो उनकी बॉडी के अंदर जहर है और उनसे ऐसी ऐसी सिचुएशंस हो रही हैं, तो उस चीज़ को एक बहुत ही अच्छा टर्म दिया जाता है, उसे कहते हैं इक्थियोलो एलियनोटॉक्सिज्म। मतलब कि ऐसी मछली को खा के जिसकी मछली मछली के बारे में हमें कुछ पता नहीं है और उस मछली से टॉक्सिसिटी हो रही है, और ऐसी टॉक्सिसिटी हो रही है जिसमें इंसान का सी एन एस क्या बोलते हैं, सी एन एस में डिप्रेसेंट इफेक्ट आ रहा है, दिक्कत हो रही है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, उसको कन्फ्यूजन हो रही है, उसे अजीब अजीब सपने आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा डरावने सपने आ रहे हैं, और उसके बाद उसे हेल्यूसिनेशन हो रही है, उसे दिक्कत हो रही है, उसे भ्रम बहुत ज़्यादा हो रहा है, उसकी थिंकिंग में एबिलिटी में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, तो इस टर्म को इक्थियो एलियनोटॉक्सिज्म कहा जाता है, ठीक है। और फिश पॉइजनिंग बहुत होती है, अलग अलग होती है, कुछ फिशेज जहरीली भी होती हैं, ठीक है, बहुत सारा ऐसा रहता भी है। लेकिन इस फिश से क्या हो रहा है कि इस फिश से एक हेल्यूसिनोजेनिक पर्पस के लिए इसको इस्तेमाल करा जाता है इस चीज़ के लिए, और ये हेल्यूसिनोजेनिक इफेक्ट जो भी है, जो भ्रम करने का, बहुत ही खतरनाक हो सकता है, इससे हो सके तो दूर रहें। मेरी इस वीडियो को बनाने का बस मतलब ये था कि मैं आपको नॉलेज के लिए ये सब चीज़ें बताऊँ, ऐसी ऐसी चीज़ें। अगली वीडियो में कोशिश करूँगा मैं आपको psychedelic और एलएसडी ड्रग के बारे में बताऊँ, ठीक है। मेरा नाम है सक्षम डोबराल, ये है Nrx knowledge channel.